स्वाद अनुसार आम काटने का एक बहुत ही असान तरीका है और वो में आपको दिखाऊंगा आप एक आम का पीस लीजिए और उसमें क्रिस क्रोस कट्स बनाईए और उसके बाद आप चम्मच से इसको असानी से स्कूप कर सकते हैं गुटली से पल्प निकलना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है लेकिन आप ऐसे चम्मच से उसको स्कूप करके असानी से निकाल सकते हैं इसी तरह हम बाकी के दो आम भी क्यूज में काट लेते हैं हमारे मैंगोज कट चुके हैं और अब हम इने प्रेशर कुकर में चार से पांच सीटी तक पकाएंगे और हम डालेंगे आधा लीटर पानी जब तक हमारे मैंगोज को खो रहे हैं हम अपना शुगर सरब बना लेते हैं सबसे पहले हम डालेंगे वन अनाहाफ कप्स चीनी और इसमें हम डालेंगे आधा लीटर पानी हम इसे तब तक मिक्स करेंगे जब तक की चीनी अच्छी तरह से घुलना जाए हमारी चाशनी तयार हो चुकी है और मैंगोज बिल्कुल पक चुके है तो अब हम मैंगोज को प्रेशर कोकर से बोल में डालेंगे ताकि वो जल्दी से कूल डाउन हो जाए मैंगोज पल्प अब धंडा हो चुका है और अब हम इससे चाशनी के साथ मिक्सी में डालेंगे और ग्राइंड करेंगे हमारा मिक्स्चर अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुका है और जैसे कि आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है अगर आपका मिक्स्चर थोड़ा गाढ़ा रहे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल कर इसकी कंसिस्टेंसी अज़ास कर सकते हैं और अब हम इसे glasses में निकाल देंगे. तो ये है हमारा homemade mango fruity बिल्कुल तयार. इस summer आप इसे ज़रूर try कीजिए और ऐसी ही simple recipes के लिए subscribe कीजिए. स्वाद अनुसार.